सरकान देता आते हैं और जूट मूट का दिलासा देकर चले जाते हैं बार में घर बार सब बढ़वाद हो गिया अब तो हर साल का यही रोना है घर के लिए उचाई पर जगा दिलवादो कब तक बढ़वाद होंगे यह कहते हुए नीबडी पूरा गौ के एक महिला रोने बीलपूर स्थित बार पिडितों से मिलने पहुचे जैसे ही वो उनके पास पहुचे तो महिला वा लरकिया उन्हें देख कर जोर जोर से रोने लगी सिंधिया ने उसे कहा कि रो मत अब हम आ गए हैं आप लोको चिंता करने की कोई जरुवत नहीं है हम जानते हैं कि आप ल उन्हें उची जगा पर घर बनाने के लिए जगा दी जाए जिससे उनका वा उनके बच्चों का जीवन बच सके ग्रामीनों ने मंतरी सिंधियान से कहा कि घर बढ़ ग्रिस्ती अनाज मावीशी सब बार में भेट चड़ गया है अब उनके पास खाने को लाले हैं उनके साम अपने रोटी की समस्या हैं कैसे अपने वा अपने पडिवार का पेट पालेंगे महिलाओं ने मंतरी से कहा कि उन्हें रात में नीन नहीं आती सोच सोचकर अपने घर का ध्यान आता है सब कुछ बरबाद हो गया अब अपनी वा अपने बच्चों की जिन्दकी कैसे कतेगी यह सोचकर रोना आता है नीबडी पूरा गौ के लोग पहले होंगे विस्थाप्तित मंतरी सिंधिया ने मौकई पर मौजूद कलेक्टर से कहा कि सबसे पहले नीबडी पूरा गौ के लोगो को विस्थाप्तित करें इसके रूप रेखा बनाए और फाईल बनाकर सरकार के पास भेजें चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल होस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेश पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आइस मांच से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाईल नंबर नौँ छे नौँ एक दो आठ आठ पांच छे सुन्य पर या फिर संपर्क करें साथ पांच छे छे आठ तीन एक पांच पांच एक पर हमारा पता है नैशनल हॉस्पिटल समानतिराहा रिवा संपर्क करें सुन्य साथ छे छे दो तीन पांच नौ नौ साथ चार पर या फिर संपर्क करें आठ छे सुन्य दो आठ आठ पांच नौ नौ शून्य पर